हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने बूंदी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो इसके लिए यहाँ मैंने मीठा सोडा लिया है, बेसन ले लिया है पैकेट वाला, और चीनी रख लिया है, और इसमें इलायची पाउडर रख लिया है। तो आइए देख देखते हैं कि हम लोग कैसे घर पर बूंदी को तैयार करते हैं। तो यहाँ मैंने मिक्सिंग बाउल में ले लिया है चाय वाली कप से एक कप बेसन, और इसमें अब मुझे थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है पानी। तो दोस्तों, पानी डालने से पहले इसमें थोड़ा सा कोई भी घी, चाहे जो आप घर पे यूज़ करते हो, डाल लें। एक थोड़ा सा इसमें मोयन डालना ज़रूरी होता है जिससे हमारी बूंदी कुरकुरी बनती है। तो मैं ये वाला चीज़ भूल गई ये इस प्रोसेस को, और डायरेक्ट मैंने डाल दिया इसमें पानी। तो कोई नहीं, मैं थोड़ा सा इसमें refined oil फ्यू ड्रॉप्स डाल दूँगी और इस तरह की बैटर को रेडी कर लेना है। तो इसके बाद क्या करना है कि यहाँ मैंने एक अलग कटोरा लिया है और इसमें एक कप बेसन लिया था तो दो कप जाएगा चीनी, और दो कप चीनी के साथ मैं लूँगी इसमें एक कप पानी। और चीनी और पानी को गैस पे तब तक चढ़ा देना है, तब तक रखना है जब तक चीनी हमारी मेल्ट नहीं हो जाती। और यहाँ इस तरह से चीनी पानी के साथ मैं इलायची पाउडर को स्किप करके डाल रही हूँ अपनी पसंदीदा अरोमा, ये है मेरा butterscotch aroma. तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि butterscotch aroma क्यों, तो जी हाँ, मेरे घर में बटरस्कॉच फ्लेवर वाली बूंदी काफ़ी पसंद है। तो आप भी अपने बच्चों के पसंदीदा फ्लेवर के साथ बूंदी को रेडी कर सकते हैं। और यही तो बेनिफिट है जब हम लोग कोई भी रेसिपी घर पे बनाते हैं तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग तैयार करते हैं। और यहाँ देखिए मेरी चाशनी बिल्कुल रेडी है और मैंने बैटर में थोड़ा सा मीठा सोडा मिला लिया है। और यहाँ कढ़ाई में मेरी तेल गर्म हो गई है। तो अब इसमें मैं एक झांझे में एक एक चम्मच करके बैटर को डालूंगी और इस तरह से इसे गोल गोल घुमाते हुए डालना है ताकि इसकी ड्रॉप आपस में एक दूसरे से चिपके नहीं। और इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम लोग सारे बूंदियों को तैयार कर लेंगे। तो कोई भी रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों, लेकिन हमें छोटी-छोटी जो टिप्स और ट्रिक्स होती है उसको फॉलो करते हुए अगर हम करते हैं तो हमारी रेसिपी काफ़ी बेहतरीन तैयार होती है। पर यही जब प्रोसेस को हम लोग परफेक्टली फॉलो नहीं करते हैं, स्टेप बाय स्टेप फॉलो नहीं कर पाते हैं, तो कुछ ना कुछ कमियां हमारी रेसिपी में रह जाती है। और यकीन नहीं करेंगे कि कोई भी चीज़ जो हम मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं और घर पे तैयार होती है, तो घर वाली एक तो एकदम से फ्रेश होती है, हाइजेनिक होती है और काफ़ी टेस्टी भी होती है। यहाँ इस तरह से मैंने बूंदियों को तैयार करके गरम-गरम चाशनी में डाल दिया और ढक्कन को बंद कर दिया ताकि हमारी बूंदियों के अंदर तक चाशनी पहुँच जाए और हर बूंदे जो हमारी बूंदी है वो चाशनी को अच्छी तरह से पी ले और मोटी तगड़ी हो जाए। और जब हमें हम सर्व करें बूंदियों को तो खाने वाले वाह वाह करें। तो इस तरह से दोस्तों आज की ये वाली रेसिपी मेरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। मैंने सारे बूंदियों को तैयार करके गर्मा गर्म चाशनी में डुबो दिया और ये देखिए हर बूंदियों के अंदर चाशनी अच्छे से घुल गई है। तो कैसी लगी दोस्तों आज की रेसिपी, ज़रूर कमेंट करें।